एक आरोप लगा है केजरीवाल के मंत्री सत्येंद्र जैन पर कि जेल में बंद सुकेश ने उन्हें 10 करोड़ रुपए की रिश्वत दी है। ये पूरा मामला क्या है और इस पूरे मामले पर भारतीय जनता पार्टी का क्या कहना है, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ bjp के प्रदेश प्रवक्ता हरीश खुराना जी हैं। हरीश जी, इस पूरे मामले को लेकर bjp का क्या कहना है?
बहुत संगीन मामला है और इसमें तुरंत इंक्वायरी तो होनी ही चाहिए, लेकिन सवाल एक और उठता है, तमाम आरोप लगने के बाद कोई आज पहली बार वसूली मंत्री और हवाला मंत्री सत्येंद्र जैन के ऊपर आरोप नहीं लग रहे हैं, तमाम तरह के आरोप लगते रहेंगे। चार महीने से, साढ़े चार महीने से वो आदमी जेल में है, लेकिन सवाल ये है कि सत्येंद्र जैन को अभी तक बर्खास्त क्यों नहीं किया गया, उनको पद से हटाया क्यों नहीं गया। अभी दो दिन पहले ईडी ने उनके ऊपर एक आरोप लगाया और एफिडेविट दायर किया कि ये लोग जेल में बैठ के तमाम सुविधाएं ले रहे हैं और कहीं ना कहीं जो गवाह हैं उनको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जा रही है। सवाल यही उठता है, इन सब आरोपों के बावजूद अरविंद केजरीवाल इन पर कार्रवाई इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि शायद सत्येंद्र जैन के परिवार ने धमकी दिया कि उनको हटाया गया तो सत्येंद्र जैन बहुत कुछ बोल देंगे और जांच की आंच जो है तो सीधा अरविंद केजरीवाल पे जाएगी।
लेकिन ये जो पैसे का मामला सामने आया है, इसको लेकर के क्या कहेंगे?
देखिए, वसूली मंत्री हैं, कोई पहली बार तो आरोप लग नहीं रहा, हवाला के अंदर भी उनको आरोप लगे, वसूल के पहले भी आरोप लग चुके हैं और कोई नई बात नहीं है। सवाल तो ये है कि जवाब तो सत्येंद्र जैन और अरविंद केजरीवाल को देना है और उनको उनको एफिडेविट देना पड़ेगा, लेकिन जांच होनी चाहिए। लेकिन सवाल ये भी उठता है, इन सब आरोपों के बावजूद एक जो व्यक्ति जेल में बंद हो वो आज मंत्री पद पर कैसे है, सवाल ये है।
दिल्ली से वीडियो जर्नलिस्ट विनायक के साथ बलराम पांडे, जी मीडिया।